तो हेलो गाइज, मेरा नाम है PRASHANT सिंह और हम explain कर रहे हैं PRISON SCHOOL EPISODE 4। तो गाइस एपिसोड 4 का स्टार्टिंग होता है तो हमें वहां पर याकुतो दिखाया जाता है जिसकी हालत बहुत ज्यादा खराब होती है क्योंकि उसने पिछले पार्ट में मिस मारी की स्कर्ट नीचे कर दी थी, तो इसलिए मिस मीको ने उसको मार मार कर उसकी ऐसी हालत कर दी। और ये चीजें तुम याकुतो के सर पर देख रहे हो, ये दरअसल मिस मीको का थूक है। एक तो मिस मीको ने उसको मार मार कर उसकी ऐसी हालत बना दी और उसके सर पर थूक भी दिया। तो जब क्यूशी याकुतो के पास जाता है तो याकुतो क्यूशी से बोलता है, क्यूशी सब कुछ करना मेरे लिए बहुत जरूरी था क्योंकि ये स्टेप हमारे अगले प्लान के लिए बहुत ज्यादा जरूरी था। तो उसके बाद हम देखते हैं कि मिस मीको याकुतो को एक अकेले कमरे में ले गई थी और वे वहां पर उससे बोलती हैं कि तुमने जो कुछ भी करा तुम्हें उसकी सजा जरूर मिलेगी। तो तभी अपने हाथ पर एक रबड़ के ग्लव्स को पहन लेती हैं। तो फिर हम अगले सीन में देखते हैं याकुतो जब अपने सेल में आता है तो उसके दोस्त की हालत को देखकर हैरान हो जाते हैं क्योंकि मिस मीको ने इसको गंजा कर दिया था। तो फिर याकुतो क्यूशी के सामने वहां पर एक बैग रखता है। तो जब क्यूशी वहां पर उस बैग को खोलकर देखता है तो उसके अंदर याकुतो के कटे हुए बाल रखे हुए थे। तो फिर क्यूशी उन बालों को उठाकर बोलता है, याकुतो मेरे दोस्त, बस तुमने इस चीज के लिए इतनी ज्यादा तकलीफ सही जिससे मुझे यहाँ से भागने के लिए एक विग मिल सके। दरअसल याकुतो ने सब कुछ जान पूछ कर किया था ताकि सजा के तौर पर उसके सारे बाल काट दिए जाएं और क्यूशी उन बालों का यूज करके अपने लिए एक विग बना सके और यहाँ से भाग सके। तो फिर उसके बाद वे दोनों प्लान बनाते हैं एक गर्ल का यूनिफॉर्म चुराने का। तो इसलिए जब वहाँ पर कपड़े धुलने वाली गाड़ी आती है तो क्योशी वहाँ पर उसी ट्रेनेज का यूज करके उस गाड़ी के पास जाता है, पर वो वर्कर वहीं पर खड़ा हुआ था। तो इसलिए याकुतो दूर खड़ा अजीब सी शक्ल बनाने लगता है और उस वर्कर को चिढ़ाने लगता है, जिससे वो वर्कर गुस्सा होकर याकुतो के पास आ जाता है और क्यूशी को वहाँ पर मौका मिल जाता है एक लड़की यूनिफॉर्म को चुराने का। लेकिन तभी हम लोग देखते हैं वो ठरकी वहाँ पर ड्रेस चुराने की बजाय मिस मीको की चड्डियों को देख रहा था। तो तभी हम देखते हैं कि वर्कर याकुतो से परेशान होकर वहाँ से जा रहा था। तो तभी याकुतो चिल्लाकर क्यूशी को वहाँ से जाने के लिए बोलता है और क्यूशी उस गाड़ी के अंदर ही छुप जाता है। तो तभी वो वर्कर वहाँ पर आकर अपनी गाड़ी को आगे ले जाने लगता है। तो तभी वो वर्कर देखता है कि उसकी वैन के टायर के नीचे कुछ चीजें पड़ी हुई थी, तो इसलिए वो वर्कर वहाँ पर उन चीजों को जाकर हटाने लगता है। तो तभी वहाँ पर क्यूशी को मौका मिल जाता है एक लड़की की ड्रेस चुराकर वहाँ से भागने का। तो फिर हमें उसके बाद डायरेक्ट उस दिन का सीन दिखाया जाता है जिस दिन क्यूशी उस स्कूल से भागने वाला था। तो जैसे ही वहाँ पर लंच टाइम होता है याकुतो क्यूशी को एक ऑडियो प्लेयर देता है और क्यूशी से कहता है कि क्यूशी अब हम यहाँ से पीछे नहीं हट सकते, या तो हम जीतेंगे या तो फिर हम खत्म हो जाएंगे। तो याकुतो की बात सुनने के बाद क्यूशी को वहाँ पर बहुत ज्यादा मोटिवेशन मिलती है, तो इसलिए वो वहाँ पर अपने प्लान बी को स्टार्ट कर देता है। तो सबसे पहले क्यूशी जाकर उस ऑडियो प्लेयर को सेट कर देता है और फिर वो उसके बाद उस टेनिस का यूज करता है और स्कूल के पीछे आ जाता है और स्कूल के पीछे आकर वो वहाँ पर अपने कपड़े बदलने लगता है। तो तभी क्यूशी वहाँ पर देखता है कि दूसरी साइड से मिस मीको वहाँ पर आ रही थी, तो इसलिए क्यूशी वहाँ पर जल्दबाजी में उस यूनिफॉर्म को पहनने लगता है। तो तभी जल्दबाजी के चक्कर में उस यूनिफॉर्म की जैकेट का पीछे का हिस्सा फट जाता है। तो तभी वहाँ पर मिस मीको भी आ जाती है और क्यूशी को वहाँ पर देख लेती है, लेकिन तब तक क्यूशी ने वहाँ पर अपने सभी कपड़े बदल लिए थे। तो इसलिए मिस को क्योशी को वहाँ पर शक नहीं होता और वे वहाँ से चली जाती हैं। तो उसके बाद क्योशी स्कूल से चुपचाप वहाँ से निकलने लगता है। तो तभी पीछे से क्योशी के बैग को मिस मारी पकड़ लेती है, जिसको देखकर क्योशी वहाँ पर बहुत ज़्यादा डर जाता है। तो तभी मिस मारी वहाँ पर बोलती है, ये लड़की यहाँ पर इस बैग को इस तरीके से नहीं टांगा जाता, इस बैग को हाथ में पकड़ा जाता है। तो जैसी वहाँ पर क्योशी अपने फटे हुए जैकेट के हिस्से को दिखाता है तो मिस मारी वहाँ पर क्योशी से माफ़ी मांगती है और उसको वहाँ से जाने के लिए बोलती है। तो इसलिए क्योशी वहाँ पर बिना किसी दिक्कत के स्कूल से बाहर आ जाता है। तो इसलिए क्योशी का प्लान बी बहुत अच्छे तरीके से काम करता है और वहीं हम दूसरी तरफ़ देखते हैं, मिस मीको याकुतो से आकर पूछती है, याकुतो क्योशी कहाँ पर है? तो याकुतो मिस मीको को बताता है कि वो अभी टॉयलेट में है और उसका पेट खराब है। तो ये बात सुनने के बाद मिस मीको क्योशी को टॉयलेट के अंदर चेक करने के लिए जाती है। तो तभी वहाँ पर याकुतो अपनी जेब से उस ऑडियो प्लेयर को चालू कर देता है। तो ऑडियो प्लेयर की आवाज़ सुनकर मिस मीको को ऐसा लगता है क्योशी अंदर ही है तो इसलिए मिस मीको वहाँ से बाहर आ जाती है। तो हमें फिर से क्योशी का सीन दिखाया जाता है और वो उस जगह पर आ चुका था जहाँ पर वो जियो से मिलने वाला था। तो क्योशी के वहाँ पर कुछ देर इंतज़ार करने के बाद जियो भी वहाँ पर आ जाती है और क्योशी को जियो एक रुमाल देती है क्योंकि क्योशी का वहाँ पर बहुत ज़्यादा पसीना बह रहा था और उसके बाद वे दोनों जाकर एक जगह पर बैठ जाते हैं और वहाँ पर आपस में कुछ बातें करने लगते हैं और जियो क्योशी के लिए वहाँ पर कुछ खाने के लिए भी लाई थी क्योंकि उसने वो चीज़ सिर्फ़ क्योशी के लिए बनाई थी। तो तभी जब क्योशी उन राइस बॉल को खाता है, उसको तो वहाँ पर बहुत आनंद आ जाता है। एक तो उन राइस बॉल को एक लड़की ने बनाया था तो आखिरकार आनंद क्यों नहीं आएगा? तो वे दोनों आपस में बहुत सारी बातें करते हैं और उन राइस बॉल को भी खाते हैं और आपस में कई सारी फ़ोटो भी क्लिक करते हैं। लेकिन काफ़ी ज़्यादा राइस बॉल खाने के बाद क्योशी का वहाँ पर पेट खराब हो जाता है तो इसलिए क्योशी वहाँ पर टॉयलेट चला जाता है। तो तभी गलती से जियो वहाँ पर क्योशी का बैग चेक कर लेती है और जियो वहाँ पर बैग में देखती है कि उसके अंदर वहाँ पर एक लड़की की कॉस्ट्यूम रखी हुई थी, जिसको देखने के बाद जियो वहाँ पर बहुत ज़्यादा हैरान हो जाती है। तो फिर हमें कुछ देर बाद का सीन दिखाया जाता है, जब क्यूसी टॉयलेट से वापस आ गया था और अब जियो क्यूसी से थोड़ा दूर दूर रहने लगी थी। तो तभी जियो क्यूसी से बोलती है, क्यूसी तुमने मुझे बहुत ज़्यादा शर्मिंदा किया है। और ये बात बोलकर जियो वहाँ से उठकर भाग जाती है, लेकिन क्यूसी को वहाँ पर कुछ भी समझ में नहीं आता कि अचानक से जियो को यहाँ पर क्या हो गया। लेकिन तभी उसकी नज़र उसके बैग पर पड़ती है तो उस बैग के अंदर से लड़की की कॉस्ट्यूम बाहर आ रही थी। तो जब क्यूशी उस गर्ल्स यूनिफॉर्म को बाहर निकालता है तो वहाँ पर देखता है कि वो यूनिफॉर्म जियो की होती है। ये सब कुछ देखकर तो क्यूशी की वहाँ पर आत्मा अंदर से ही मर जाती है। तो फिर क्यूशी वहाँ पर अपने स्टेशन पर वापसी आ जाता है और वहीं हम दूसरी ओर देखते हैं, मिस मीको वहाँ पर उस टॉयलेट के अंदर वापस आ गई थी। तो तभी मिस मीको क्यूशी को बोलती है कि तुम जल्दी से बाहर आओ, वरना मैं इस टॉयलेट के दरवाजे को तोड़ दूँगी। तो तभी याकू तो फिर से उस ऑडियो प्लेयर को प्ले करने की कोशिश करता है, पर वो ऑडियो तो प्ले ही नहीं होती। तो ये बात पता चलती है याकुतो के वहाँ पर पसीने छूटने लगते हैं और मिस मीको वहाँ पर एक झटके में ही उस टॉयलेट के दरवाजे को तोड़ देती है। तो टॉयलेट के अंदर क्यूशी था या नहीं, वो तो मैं आपको अगले एपिसोड में बताऊँगा।